हर साल जिस तरह से हर एक देश के अंदर एक इन्वेस्टमेंट सम्मेलन होता है, उसी तरह से नेपाल के अंदर भी कल यहाँ पे थर्ड इन्वेस्टमेंट सम्मेलन किया गया है। आखिरकार इस इन्वेस्टमेंट सम्मेलन में क्या-क्या फैसले लिए गए हैं और कितने रुपए के यहाँ पे प्रोजेक्ट लॉन्च करने की बात की गई है। नमस्कार, मैं PMDNS Singh और आप देख रहे हैं kamal hai yaar। इस वीडियो में हम इन्हीं सभी के बात करेंगे और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इन्वेस्टमेंट सम्मेलन के क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं और इसमें ना केवल एक देश की भागीदारी रहती है जबकि बहुत से देशों की भी भागीदारी रहती है। लेकिन बहुत से देशों की भागीदारी के लिए आपके देश को बहुत सारे एफर्ट दिखाने पड़ते हैं और आपका देश उसके लिए सूटेबल भी होना चाहिए, ये सबसे बड़ी ज़रूरत होती है। इसके बारे में पूरा जानेंगे, वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको अगला अपडेट भी सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इन्वेस्टमेंट सम्मेलन जो जो भी होते हैं उसके अंदर हमें कहीं ना कहीं परियोजनाओं का जिक्र करा जाता है, जैसे प्रोजेक्ट बन रहे हैं, नई नई जो प्रोजेक्ट हैं उन्हें सामने रखा जाता है। इन्वेस्टमेंट सम्मेलन के अंदर बहुत से देशों के इन्वेस्टर भाग लेते हैं और आपको सेटिस्फाई करवाना होता है कि हमारे साथ ये परियोजनाएं हैं हमारे देश के अंदर जो बनाई जा सकती हैं, जो कि फ्यूचरिस्टिक हैं और बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे सकती हैं। इसके साथ साथ उनके यहाँ पे जो ऐसे कह सकते हैं एडवांटेज हैं वो इन्वेस्टर को अच्छे लगने चाहिए, जब जाके वो इन्वेस्टर इसके अंदर इन्वेस्ट करने की सोचते हैं। तो ये कार्य होता है कि किसी भी देश का प्राइम मिनिस्टर या किसी भी देश का स्पीकर जो कि इसे सही से यहाँ पे एक्सप्लेन करके इन जो इन्वेस्टर हैं उनको लुभाए और उनसे यहाँ पे पैसा निकलवा कर कहीं ना कहीं ये परियोजनाएं पूरी करें। मैं आपको बता दूं कि नेपाल निवेश शिखर सम्मेलन संपन्न हो चुका है। 9 बिलियन जो NRN की फंडिंग को मंजूरी भी दे दी गई है। प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड रविवार को उभरते नेपाल की थीम के साथ नेपाल में यहाँ पे शिखर सम्मेलन 2024 के तीसरे संस्करण में उद्घाटन करते हुए नजर आए। एक प्रमुख निवेश शिखर सम्मेलन के रूप में नेपाल में 4 परियोजनाओं के लिए 9 बिलियन NRN के अधिक निवेश की मंजूरी दी गई है और यहाँ पे जिसमें भारत सहित विभिन्न देशों के सैकड़ों निवेशकों ने भागीदारी भी ली है और कहा है कि इन्हें संपन्न किया जाएगा। प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड ने यहाँ पे उभरते नेपाल की थीम के साथ नेपाल में निवेश शिखर सम्मेलन 2030 के तीसरे जो संस्करण का उद्घाटन किया। इन्वेस्टमेंट बोर्ड नेपाल की CEO Sunil Bhatta ने कहा कि यह समारोह हमारे लिए बहुत ही उत्कृष्ट रहा। तीसरे निवेश शिखर सम्मेलन में 800 संभावित अंतर्राष्ट्रीय निवेशकों सहित 2500 मेहमान शामिल हुए। भट्टा ने कहा कि कुल मिलाकर 150 या फिर ऐसे कहें कि 152 एग्जैक्ट नंबर परियोजनाओं की यहाँ पे बातें करी गई। निवेशकों ने अच्छी प्रतिक्रिया व्यक्त भी की। अधिकारियों ने कहा कि नेपाल में 4 परियोजनाओं के लिए यहाँ पे नाम नॉमिनेट कर भी दिया गया है। 2 दिवसीय शिखर सम्मेलन ने भारत, चीन, अमेरिका और ब्रिटेन सहित 12 विदेशी निवेशकों ने सीधे प्रधानमंत्री से मुलाकात की है और IBN के अनुसार 3 प्रतिनिधियों ने उद्योग, वाणिज्य और वित्त मंत्रालय सहित विभिन्न मंत्रालयों के शीर्ष अधिकारियों के साथ बैठक की है। शिखर सम्मेलन का उद्घाटन करते हुए प्रचंड ने कहा कि नेपाल निवेश के लिए उपयुक्त स्थान है और देशों में अपार संभावनाएं हैं। वाम दलों के प्रभुत्व वाली सरकार एक नेतृत्व कर रही है और प्रचंड ने कहा कि नेपाल निवेशकों को पूर्ण सुरक्षा प्रदान करने और उदार आर्थिक नीति से पूरी प्रतिबद्ध करती है। इसके साथ साथ पूर्व प्रधानमंत्री और नेपाली कांग्रेस के अध्यक्ष शेर बहादुर देउबा ने निवेशकों को अपनी पार्टी का पूरा समर्थन दिया। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी 1990 के दशक से उदार आर्थिक नीति और सुधारों को आगे बढ़ाकर यहाँ पे विदेशी निवेशकों के प्रवेश मार्ग का प्रस्थान कराती है। 2017 में नेपाल ने पहले निवेश शिखर सम्मेलन की मेजबानी की थी, जिसमें विभिन्न देशों से 13.5 बिलियन डॉलर के निवेश प्रतिबंध हुए थे। इसी तरह 2019 में आयोजित निवेश सम्मेलन में 50 परियोजनाओं के लिए लगभग 12 यहाँ पे बिलियन डॉलर सुरक्षित किए गए थे। तो इस साल यहाँ पे 4 परियोजनाओं के लिए ये जो 9 बिलियन रुपए हैं वो यहाँ पे आवंटित किए गए। इसके बारे में अपने विचार कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। चलिए आज के लिए इतना रखते हैं, आगे कोई नया अपडेट मिलता है तो फिर आपके सामने हाजिर होंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको अपडेट भी सबसे पहले मिल सके।